Retro studies में आप सभी का स्वागत है। आज हम क्लास इलेवेंथ के हॉर्नबिल बुक से voice of rain, जो कि वॉल्ट विटमैन द्वारा लिखा गया है, इस पोएम को देखेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। कविता में कवि नरम गिरने वाले बौछारों से पूछता है कि तुम कौन हो, और उसके एवज में जो रिप्लाई आता है वो ये होता है कि वह पृथ्वी की कविता है। बारिश के लिए कवि को जवाब देना बड़ा अजीब लगता है, बहुत स्ट्रेंज लगता है। बारिश ने कवि से कहा कि उसे छुआ नहीं जा सकता क्योंकि वह जमीन और जो अथाह समुद्र है उससे आकाश में जलवाष्प के रूप में वो उड़ जाता है। कविता के माध्यम से कवि ये भी बताना चाहते हैं कि ये अपना आकार बदल देता है और फिर भी वही रहता है। कंडेंसेशन के कारण क्या होता है कि जो वेपर होता है वो क्लाउड्स में बदल जाता है और ये फिर वापस पानी के रूप में पृथ्वी के ऊपर गिरता है। साथ ही साथ जो सूखाग्रस्त क्षेत्र रहता है उसको बहुत बेहतरीन बनाता है, बहुत सुंदर बनाता है और इस धरती को पूरा प्यूरिफाई कर देता है। इससे ये पता चलता है कि जहां से पानी आकाश तक पहुंचा और फिर वापस कंडेंसेशन के माध्यम से फिर धरती पे वापस आया, तो इससे यही कहा जा सकता है कि पानी अपने बर्थ प्लेस पे वापस आ गया। हम देखते हैं कि जो सीड्स होते हैं, जो बीज होते हैं जमीन के अंदर, जो कि लाइफलेस होते हैं, जब उन्हें बारिश की बूंदें मिलती हैं तो वो भी फुल ऑफ लाइफ हो जाते हैं, उनके अंदर भी जीवन आ जाता है। बारिश कभी भी ये उम्मीद नहीं करता कि कोई उसके कर्मों का परवाह कर रहा है या नहीं, वो अपना काम कंप्लीट करता है और वापस घर को आ जाता है। जो कवि हैं वॉल्ट विटमैन, इस पोएम में बारिश को एक गीत से कंपेयर किए हुए हैं, क्योंकि गीत हो या बारिश, ये दोनों एक सेम जर्नी शेयर किए होते हैं। जैसे गाने को सीखना बहुत कठिन होता है, उसी तरीके से बारिश की भी बात की गई है, क्योंकि गीत गायक के दिल से निकलता है और लक्ष्य को पूरा करने के लिए यात्रा करता है, और गायक जो इसके प्रवर्तक होते हैं उनके लिए उचित प्यार के साथ वो वापस आता है। और ठीक उसी प्रकार बारिश की वो बूंदें भी होती हैं। और इसी के साथ आपका ये पोएम यहाँ पे समाप्त होता है। Thank you for watching. Please like, share and subscribe my channel Retro Studies.